वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study and grow YouTube platform पर। और इस वीडियो में हम madhykalin bharat ka itihas से संबंधित mugal vansh के एक और शासक aurangjeb के बारे में समझेंगे। aurangjeb का जो शासनकाल है सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी का काफ़ी लंबा शासनकाल रहा। aurangjeb का जो शासनकाल माना जाता है कि अकबर के बाद सबसे लंबा शासनकाल जो है aurangjeb का ही रहा। और aurangjeb जो है इसने इसके समय में जो मुगल सल्तनत थी इसमें सबसे ज़्यादा प्रांत जुड़े हुए थे, टोटल इक्कीस प्रांत। शाहजहां के समय अठारह प्रांत थे, उसके बाद तीन प्रांतों में वृद्धि करके aurangjeb ने इनको इक्कीस करके भारत के जो संपूर्ण राज क्षेत्र था, केवल थोड़ा दक्कन का क्षेत्र छोड़ दे, क्योंकि दक्कन में लगभग पच्चीस साल aurangjeb ने वहाँ पे बिताए, वहाँ के लोगों को अपने अधीन करने के लिए बहुत प्रयास किए। तो इसके जीवन की कुछ महत्वपूर्ण बातों से शुरू करते हैं कि इसका जन्म तीन नवंबर सोलह सौ अठारह को गुजरात में दोहद नामक एक जगह है वहाँ पे हुआ था। पिता का नाम शाहजहां और माता का नाम अर्जुमंद बानो बेगम है, जिसको हम मुमताज महल के नाम से भी जानते हैं। अकबर के बाद जो सबसे लंबा शासनकाल है वो aurangjeb का ही देखने को मिलता है। इनके गुरु का नाम मीर मोहम्मद हकीम है और इनकी पत्नी जिसको हम दिलरास बानो बेगम के नाम से जानते हैं उसका ओरिजिनल नाम आता है रबिया उद दुर्रानी। तो रबिया उद दुर्रानी जो है, जिसको हम दिलरास बानो बेगम के नाम से जानते हैं, वो aurangjeb की पत्नी है। अब इनके शासन mugal vansh mugal satta के जो शासक हुए उनको हम एक बार एक क्रम में देखते हैं। हमने एक ट्रिक समझी थी, एक हमने वर्ड याद रखना है भाजशा, B H A J S A. B से बाबर, फिर हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर शासक बनता है, फिर जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहां और शाहजहां के बाद अंतिम जो मुगल सम्राट है वो है aurangjeb. अंतिम का मतलब यह है कि इसके बाद के जो शासक रहेंगे, जैसे बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से मुअज्जम शासक बनेगा जो aurangjeb का पुत्र है। उसके बाद उत्तर मुगल काल चालू हो जाएगा, तो उसमें जो है कोई भी प्रभावशाली शासक ना होने के कारण जो मेन mugal dynasty है वो यहीं तक मानी जाती है aurangjeb के काल तक। उसके बाद जो mugal satta है इसका डिक्लाइन होना चालू हो जाता है बहादुर शाह फर्स्ट से लेकर। तो उनकी भी बात हम करेंगे बाद में, पर अभी हम इस वीडियो में देख रहे हैं किसके बारे में, सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात का जो शासनकाल है वो किसका है, aurangjeb का, जो कि अकबर के बाद दूसरा सबसे बड़ा शासक शासनकाल है।
इसमें aurangjeb की बात करें तो इनका दो बार राज्याभिषेक हुआ, एक तो जुलाई सोलह सौ अट्ठावन में और जून सोलह सौ उनसठ में, क्योंकि उस समय जो है गद्दी प्राप्त करने के लिए संघर्ष चल रहा था, इसलिए दो बार इनका राज्याभिषेक हुआ। और जब इनका राज्याभिषेक हुआ तो इन्होंने अबुल मुजफ्फर मोहिद्दीन मुजफ्फर औरंगजेब बहादुर आलमगीर पादशाही गाजी, ये एक उपाधि है जिसको इन्होंने धारण किया। और उसने जो है खुद को एक नाम से लोगों को बताया जिसका नाम है आलमगीर। तो इसी उपाधि के बाद इसको आलमगीर के नाम से जाना जाने लगा। तो अब्दुल मुजफ्फर मोहिद्दीन मुजफ्फर औरंगजेब बहादुर आलमगीर पादशाही गाजी, ये उपाधि इन्होंने धारण करी थी जब इसको गद्दी पर बिठाया गया था। और इस्लामिक कानूनों को पूरी तरह से पालन करने के कारण इसे जिंदा पीर की उपाधि भी दी जाती है। तो औरंगजेब की दो उपाधि की बात करी हमने, एक तो उपाधि आलमगीर और एक है जिंदा पीर। जिंदा पीर क्यों कहा? क्योंकि ये इस्लामिक कानूनों को पूरी तरह पालन करता था और इन्हीं कानूनों के चलते इसने जो है शरीयत कानून लागू कर दिए थे और वो हिंदू जो लोग थे और गैर मुस्लिम कह सकते हैं उनका काफ़ी अधिक इसने शोषण किया था और काफ़ी ज़्यादा मंदिरों को तुड़वाना और भी बहुत सारे इसके ऐसे काम थे जो केवल क्या है इस्लामी कानूनों पर शरीयत पर आधारित थे। तो इसकी अन्य उपाधियों की बात करें तो हाफिज़ और आलमगीर की जैसे हमने बात करी, आलमगीर का अर्थ होता है विश्व विजेता और हाफिज़ का जो मतलब है वो है कि जिसको पूरी कुरान जो है याद हो जाती है उसको हाफिज़ कहा जाता है। तो पूरी कुरान इसको याद थी इसलिए इसको हाफिज़ उपाधि दी गई। इसके और महत्वपूर्ण बिंदुओं की बात करें तो पहला बिंदु है कि यह कट्टर सुन्नी मुसलमान था और कुरान के हिसाब से शासन करता था, इसलिए ये शरीयत कहा जाता है कि जो कुरान के हिसाब से कानून चलते हैं उसको शरीयत लॉ कहा जाता है, शरीयत कानून। जैसे जो अफगानिस्तान की सिचुएशन है जहाँ पर तालिबानियों ने पूरा जो क्षेत्र है वो अपने कब्जे में कर रखा है, तो वहाँ पर भी वो शरीयत लागू कर रहे हैं। तो इस तरह से औरंगजेब के समय भी शरीयत जो कानून है उसके हिसाब से काम होने लगा और हिंदुओं पर काफ़ी अत्याचार किए। सोलह सौ पैंसठ में हिंदू मंदिरों को तोड़ने का इसने आदेश दिए और तुलादान जो पद्धति थी जो अकबर के द्वारा शुरू की गई थी उसको इसने बंद करवा दिया। तुलादान पद्धति का क्या मतलब है कि इसमें जो व्यक्ति होता था उसके वजन, व्यक्ति नहीं सॉरी राजा के वजन, राजा के वजन के बराबर सोने चांदी तोले जाते थे और उनको जो दान कर दिया जाता था, बांट दिया जाता था प्रजा में, तो इसी को तुलादान पद्धति कहा जाता है। तो ये प्रथा इसने बंद करवा दी थी। और भी काफ़ी प्रथाएं हैं जैसे नवरोज़ का त्यौहार, झरोखा दर्शन इसने बंद करवा दिया, सिक्कों पर कलमा खुदवाना भी इसने बंद करवा दिया, हिंदू जो त्यौहार थे जैसे होली, दिवाली, उनको त्योहारों को इसने बंद करवा दिया था। और सामाजिक प्रथाओं में जैसे समाज में जो वेश्यालय वगैरह शहरों के पास चलते थे उनको भी इसने बंद करवा दिया था। ये काम इसने बहुत अच्छा किया था कि वेश्यालय जो थे उनको बंद करवा दिया था।
उसके बाद सोलह सौ उनासी में सोलह सौ उन्यासी में इसने जजिया कर जो गैर मुस्लिमों से लिया जाता था उसको पुनः चालू करवा दिया, क्योंकि अकबर ने इसको बंद करवा दिया था। तो अकबर के बंद करवाने के बाद प्रश्न आता है कि पुनः जजिया कर किसने लागू किया या किसने चालू करवाया, तो वो औरंगजेब है। अब औरंगजेब ने दारुल हर्ब यानी भारत को दारुल इस्लाम बनाने का प्रयास किया। दारुल हर्ब का मतलब होता है गैर मुस्लिम माना जाने वाला देश। अब गैर मुस्लिम से ये भारत को मुस्लिम देश बनाना चाहता था, यानी इस्लामिक देश बनाना चाहता था। तो औरंगजेब ने इसके काफ़ी भरपूर प्रयास किए और इन प्रयासों से हम पता कर सकते हैं कि जिस तरह से हिंदुओं का इसने दमन किया था उससे ये काफ़ी स्पष्ट हो जाता है कि ये भारत को दारुल इस्लाम यानी इस्लामिक इस्लाम बनाना चाहता था। तो ये दो शब्द ये ध्यान रखना, दारुल हर्ब मतलब गैर मुस्लिम माना जाने वाला देश और दारुल इस्लाम मतलब इस्लामिक देश, दोनों अपोजिट है एक दूसरे के। और इसके द्वारा और भी चीज़ें हुई इसके काल में, उनकी बात करें तो इसके समय कुछ विद्रोह हुए, जैसे जो पहला महत्वपूर्ण विद्रोह का नाम आता है वो है जाट विद्रोह। और जाट विद्रोह का जो नेतृत्व करता था वो उस व्यक्ति का नाम आता है गोकुल। तो गोकुल नामक व्यक्ति ने इस विद्रोह का नेतृत्व किया और सोलह सौ छियासी के आसपास एक युद्ध हुआ, तिलपत का युद्ध, और तिलपत के युद्ध में इस गोकुल की हत्या करवा दी गई। इस हत्या के बाद इस जो युद्ध है, इस विद्रोह का नेतृत्व किया राजा राम ने, और राजा राम ने अकबर की कब्र खुदवाकर उसकी हड्डियों को जला दिया था। ऐसा करने का इसका मुख्य उद्देश्य ये था कि जो मुगलिया सल्तनत था उसका ध्यान ये अपनी तरफ आकर्षित करना चाहता था, क्योंकि इनकी बहुत सारी मांगे थी वो पूरी नहीं हो रही थी। तो इसने अकबर की कब्र खोदी और उसकी हड्डियों को इसने निकाला, उसकी अस्थियों को निकाला और उसको जला दिया। तो उसके बाद जो राजा राम है इसको, इसका भी दमन औरंगजेब के द्वारा कर दिया गया। और उसके बाद जो अगला नेता है वो है चूड़ामन। तो चूड़ामन जो राजा राम का भतीजा था उसने आगे के विद्रोह का नेतृत्व किया। और इसी में एक प्रश्न जो है वो काफ़ी फेमस है कि अकबर की कब्र किसने खुदवाई थी, तो राजा राम नाम का व्यक्ति था जो जाट विद्रोह का नेतृत्व करता है, ये हमको ध्यान रखना है। अगला विद्रोह है सिख विद्रोह। सिखों के नौवें गुरु की बात करें तो उनका नाम आता है गुरु तेग बहादुर, जो कि इस्लाम धर्म स्वीकार करने के लिए इनको बुलाया गया, परंतु इन्होंने जो है इस्लाम धर्म को अस्वीकार कर दिया। अस्वीकार करने के बाद इनको पकड़कर दिल्ली ले गया और दिल्ली ले जाने के बाद शीशगंज के पास सोलह सौ पचहत्तर में गुरु तेग बहादुर के सर को काटकर अलग कर दिया गया, मतलब इनकी हत्या कर दी गई। तो ये सिख विद्रोह था। जिस तरह जहांगीर ने पांचवें गुरु अर्जुन देव की हत्या करी थी, उस प्रकार से औरंगजेब ने क्या है, जो नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर, उनकी भी हत्या करवाई। और जब अंतिम गुरु रहेंगे वो आएंगे गुरु गोविंद सिंह, जो सिखों के अंतिम गुरु थे, उन्होंने भी औरंगजेब का क्या किया, विद्रोह किया।
तो ये सिख विद्रोह है। यहाँ से मुख्य लाइन हमको ये ध्यान रखनी है कि गुरु तेग बहादुर की जो हत्या है वो किसके द्वारा करवाई गई थी, तो औरंगजेब के द्वारा सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अगला विद्रोह है राजपूतों का विद्रोह। राजपूतों की विद्रोह की बात करें तो ये जो है ये औरंगजेब के पुत्र से ही संबंधित है। तो औरंगजेब का एक पुत्र का नाम आता है अकबर। तो अकबर एक पुत्र है औरंगजेब के, वैसे पांच पुत्र थे इसके, जिसमें से एक पुत्र का नाम है अकबर। तो अकबर क्या है कि अपने पिता औरंगजेब की धार्मिक नीति और राजपूतों के प्रति जो इसकी नीति थी उसको इसने गलत ठहराया और औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह कर दिया। तो ऐसा माना जाता है कि जो काफ़ी कठोर शासक था औरंगजेब, ये अपने पुत्रों को भी नहीं बख्शता था। तो इसने क्या किया कि औरंगजेब को जब ये पता चला कि अकबर ने विद्रोह कर दिया है तो अकबर के पीछे इसने सेना ही लगा दी और अकबर राजस्थान के मारवाड़ में जाके छिपा पहले तो, फिर मारवाड़ के बाद मराठाओं के पास चला गया जहाँ पर साहू जी के यहाँ पर शरण ली इसने। उसके बाद मराठाओं के यहाँ से भी ये ईरान या फारस चला गया और वहीं पे इसकी मृत्यु हो जाती है। तो अकबर जो है ये राजपूतों के साथ इसने मिलकर विद्रोह किया था, इसलिए इसे राजपूतों का विद्रोह भी कहा जाता है। उस अगला महत्वपूर्ण विद्रोह है मराठाओं के साथ। मराठाओं के साथ औरंगजेब का काफ़ी संघर्ष चला। ऐसा माना जाता है कि अपने जीवन के महत्वपूर्ण पच्चीस साल इसने दक्कन में गुजार दिए मराठाओं को शांत करने के लिए। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये विषय है मराठा विद्रोह। और इसने क्या किया कि जो इसका एक शासक था राजस्थान का, मारवाड़ का शासक जयसिंह कछुआ, उसको इसने शिवाजी के दमन के लिए भेजा और उसने शिवाजी के साथ एक संधि की, पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में। तो सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हुई। उसके बाद सोलह सौ छियासठ में शिवाजी को कैद कर लिया गया और कैद करने के बाद शिवाजी जो है जेल से भागने में सफल रहे। तो शिवाजी के बाद संभाजी शासक बनते हैं, परंतु औरंगजेब द्वारा उनकी हत्या सोलह सौ नवासी में करवा दी गई और उनके पुत्र साहूजी और उनकी पत्नी को बंदी बना लिया जाता है। उसके बाद जब बहादुर शाह फर्स्ट जो औरंगजेब का पुत्र शासक बनेगा वो इनको बाद में रिहा करता है। तो औरंगजेब के समय ये बातें हमको ध्यान रखनी है कि शिवाजी को पुरंदर की संधि किसके समय हुई, कौन महत्वपूर्ण व्यक्ति था, जयसिंह कछुआ था। सोलह सौ छियासठ में शिवाजी को कैद कर लिया, उसके बाद वो भागने में सफल रहे जेल तोड़कर। उसके बाद शिवाजी के जो पुत्र है संभाजी, वो शासक बनते हैं और संभाजी की सोलह सौ नवासी में क्या करवा दी जाती है, हत्या करवा दी जाती है। और उनके पुत्र जो साहूजी महाराज जिनको कहते हैं और उनकी पत्नी को बंदी बना लिया जाता है औरंगजेब के द्वारा। तो औरंगजेब के जीवन काल तक, जिन्हें वो जीवन पर्यंत तक वो बंदी रहेंगे और उसके बाद औरंगजेब का जो पुत्र शासक बनेगा वो उनको मुक्त करेगा अपनी कैद से।
उसके बाद बात करें तो aurangjeb की मृत्यु सत्रह सौ सात में हो जाती है। उसकी मृत्यु दौलताबाद में होती है और उसे दौलताबाद के बाद खुल्लाबाद में जैम उल हक, जो एक सूफी संत थे, उनका मजार है, उसी मजार के पास उनको दफना दिया जाता है। तो जैन उल हक सूफी संत जो हैं उनकी मजार के पास aurangjeb की aurangjeb को भी दफना दिया जाता है जब सत्रह सौ सात में इसकी मृत्यु होती है। इनकी पत्नी के देहांत की बात करें तो इनकी पत्नी का जो देहांत है उन उसकी याद में इन्होंने aurangjeb ने एक मकबरा बनवाया औरंगाबाद में, जिसको हम बोलते हैं बीबी का मकबरा। तो प्रश्न आता है कि बीबी का मकबरा कहाँ है, तो औरंगाबाद में बीबी का मकबरा स्थित है, जो किसकी पत्नी की याद में है, aurangjeb की पत्नी की याद में है। इस मकबरे की जो आकृति की बात करें तो एकदम ताजमहल जैसा ये लगता है, इसलिए इसको द्वितीय ताजमहल या ताजमहल का नकली रूप के रूप में भी जाना जाता है। आप इसकी आकृति देख सकते हैं, थोड़ा बहुत इसका लुक किसकी तरह आ रहा है, ताजमहल की तरह, इसलिए इसको द्वितीय ताजमहल भी कहा जाता है। अन्य बिंदुओं की बात करें तो दिल्ली के लाल किले में एक मोती मस्जिद का जो निर्माण करवाया था वो aurangjeb के द्वारा करवाया गया। aurangjeb के समय सर्वाधिक हिंदू सेनापति मुगल सेना में थे, ये तथ्य हमको ध्यान रखना है। हालांकि इसने हिंदुओं का दमन करवाया, पर सबसे ज़्यादा हिंदू सेनापति इसके समय मुगल सेना में थे। स्त्रियों को लेकर उसकी व्यवस्था अन्य मुगल शासकों की तुलना में काफ़ी अच्छी थी। तो ये चीज़ें हमको ध्यान रखनी है और इस तरह से ये aurangjeb का जो चैप्टर था ये कंप्लीट होता है और इसमें अपन ने जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट थे वो देखे। तो आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें। धन्यवाद साथियों।